हलो फ्रेंज वेलकम तो माई चैनल आज हम बनाएंगे गुजिया जो होली पर स्पिसल बनाई जाती है गुजिया बनाने के लिए हमने लिया है मावा गरी का भूरा चिरणजी और यह सोट का पौडर है सोट पौडर और चीनी इसी हुई थोड़े ड्राइफ रूट एक चम्मच पुटी हुई लाइची देसी घी को हमने मेल्ड कर रखा है और ड्राइफ रूट को हमने थोड़ा सा घी में फ्राई कर रखा है कि यहां पर हमने मैडा लिया है मैडा में हम मौम लगाएंगे और इसमें हम खीर डाल रखे हैं आप और दाल सकते हों देखे मुएम लग गया है और यह अच्छे से मुख्य बन रही है और इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल के एक सॉप्ट डो लगाएंगे मैदे को हमें गुण लिया है और इसे हम रख देंगे ढखके 10 मिनट के लिए यह अच्छे से सेट हो जाएगा मावा को हम बड़े बरतन में डालेंगे और इसमें हम चिनी आड़ करेंगे आप कम ज्यादा रख सकते हो चिनी को मैंने इसमें पांस से च्छ चम्मच डाला है बड़ा चम्मच और इसमें एक चम्मच शोट पाउडर कुटी हुई लाइची ड्राइफूड चिरोंजी और गरी का भूरा इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे सारे इंग्रीडियन्स को अच्छे से मिलाएंगे आप देख पारे हो फ्रेंड्स है अच्छे से मिल गया है और यहां पराटा भी अच्छे से सेट हो गया है और इसमें से हम छोटी सी लोई तोड़ेंगे अब इसमें थोड़ा सा सुखा अठा लगाएंगे अब एक रोटी बनाएंगे बड़ी सी बेलेंगे और इसी गिलास की मदद से या कटोरी हेल्प से हम काट लेंगे देखें चार निकल के आए हैं छोटे छोटे चोटे और इसमें हम थोड़ा सा पानी लगाएंगे पानी लगाने से होता है कि यह छूपता नहीं है इसकी जुएंट और इसमें हम फीलिंग रखेंगे और इसे चिपका देंगे आ और या गुझीये के साचा में रख देंगे और रखे次 अच्छे तरह से इतिवा देंगे इस्ट्रा ऋटा निकल जाएगा इए देखिए कोड़ी मेरी ज़्यादा बड़ी नहीं थी इसलिए जादा आश्ट्रा आटा नहीं निकलाime देखे कितनी अच्छी गुजिया बनके तैयार हो गई है और इसी तरीके से हम दूसरा भाला भी बना लेंगे देखे तबाएंगे और इस्टरा दाल देगे इसी तरीके से हमने सारे गुजियो को बना लिया है आप देख रहे हूं चलिए इसे फ्राइब करते हैं यहां पर हमने रिफाइंड ओयल लिया है और उसमें डालेंगे हम सारे गुजियों को डाल देंगे और इसे हम हलके हाँ से चलाएंगे देखे कलर जिसका चेंज हो गया है थोड़ा सा और लाल हो जाएगा बन गया है और इसे निकाल लेंगे इसी तरीके से हम सारे गुजियों को निकाल लेंगे गुजिया बनके त्यार हो गई है बहुत भी टेस्टी बनी है आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को लाइक करना सस्क्राइब करना सेयर करना तब तक कि ये बाई मिलते है नेस्ट पेस्पी के साथ